चीफ जस्टिस डरंजन गोगोई पर यौन उत्पीडन आरोप के मामले की सुनवाई सुप्रीम कोट के तीन जज़ों की नई बेंच कर रही है इस बेंच ने वकील उत्सफ बेंच को नोटिस चारी कर सुप्रीम कोट में हाजर होने के लिए कहा है उटसर बेंच बही वकील हैं जिन्होंने दावा किया था कि यौन उत्पीडन मामले में पीड़ता की पैरवी के लिए उन्हें डेड़ करोर रुपे की रिश्वत ओफर की गए थी बेंच ने अपनी सुन्वाई में और क्या क्या कहा हमारे सहयोगी अजय चा बता रहे है करते हुए सके बेंच को नोटिस जारी करते हुए सकल सारे दस बजे तक कोर्ट में हाजिर होने के लिए कहा है उटसब बेंस ने ये कहा था कि उनको एक अजय नाम के सक्स ने डेर करूर रुपे ओफर किया था इस प्रेस कॉन्फरेंस को करने के लिए और विक्टिम को रिप्रेजेंट करने के लिए और कही न कही उटसब बेंस ने ये कहा था कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के खिलाब कॉंस्पिरेसी की बात उन्होंने कही थी आज जो नई बेंच बनाई गई है तीन जजों की उस बेंच ने उस बेंच को कल कोट में सुबह साड़े दस बजे हाजिर होने के लिए कहा था इससे पहले सनिवार को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रंजन गोगोई की बेंच ने इस सेक्सुल हरास्मेंट का जो आरोप लगा है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का उस मामले में सुनवाई की और कल तक के लिए इस मैटर को टाल दिया गया है और कल वकील उच्छ सब्बैंस को हाजिर होने के लिए कहा गया है उच्छ सब्बैंस ने गो न्यूस से ये कहा है उन कर दो